हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, खुलुमखा। मेरा नाम संजय है और indian reaction में आपका स्वागत है। उम्मीद है दोस्तों आप सब लोग ठीक होंगे। और आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन देने वाले, वीडियो का टाइटल है Tripura Bru tribe violent protest in part of Tripura against Bru settlement. मतलब Bru Resettlement के खिलाफ जो त्रिपुरा में प्रोटेस्ट हो रहे हैं और Bru Resettlement जो इशू है वो क्या है, हम इस वीडियो से जानेंगे। और जो पूरा मसला, पूरा जो मामला क्या है वो भी समझेंगे और उसके बाद हम बात भी करेंगे। तो वीडियो पे जाने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में बेल आइकन का बटन है उसको प्रेस कर लीजिए। instagram का लिंक यहाँ पे और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो इंस्टा पे भी ज़रूर फॉलो करें। इनके original video का चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो प्लीज़ आप इनके चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। तो पहले वीडियो देख लेते हैं, बातें बाद में कर लेंगे। Let's start.
नमस्कार दोस्तों, त्रिपुरा के अंदर Bru Resettlement को लेकर काफी हिंसक घटनाएं देखने को मिल रही हैं।
नमस्कार।
तो इन सबके बारे में तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन सबसे पहले मैं आपको इसकी लोकेशन बता देता हूं एग्जैक्टली कहां पर हम किस चीज की बात कर रहे हैं। तो इसके लिए हमें जाना होगा नॉर्थ ईस्ट में, और नॉर्थ ईस्ट में भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको मेनली 7 स्टेट दिख रहे होंगे और इसके अलावा सिक्किम, ये पूरा नॉर्थ ईस्ट का रीजन होता है। तो यहाँ पर जो आसाम है दोस्तों, उसका याद रखिएगा कि बाकी के जो 6 स्टेट्स हैं यहाँ पर आप देख पा रहे हो, सभी के साथ अपने बॉर्डर शेयर करता है। और यहाँ पर आप देखोगे ये है आपका त्रिपुरा। त्रिपुरा की जो कैपिटल है वो है आपका अगरतला। यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये अगरतला जो बांग्लादेश का बॉर्डर है इसके साथ शेयर करता है। तो यहाँ पर जो त्रिपुरा है और जो मिजोरम है, इसी को लेकर पूरा मामला चल रहा है। यहीं पर जो ब्रू कम्युनिटी के लोग हैं वो इसी रीजन में रहते हैं। स्पेशली यहाँ पर जो आप देख रहे हो त्रिपुरा के अंदर ये पर्टिकुलर जगह है जिसका नाम है कंचनपुर। कंचनपुर में ही पूरा जो हिंसक घटनाएं हैं वो आपको देखने को मिलेगा। और स्पेशली आप देख पाओगे जो कंचनपुर है वो त्रिपुरा और मिजोरम के बीच की जो बाउंड्री I am sure आप देख पा रहे हो, ये आपका मिजोरम राइट साइड में, लेफ्ट साइड में त्रिपुरा, ये काफी आसपास हैं। तो इसी को लेकर यहाँ पर रीसेटलमेंट की चर्चा चल रही है। जो कंचनपुर है वहां पर रीसेटलमेंट किया जा रहा है ब्रू कम्युनिटी का। आप यहाँ पर न्यूज में भी देख पाओगे, Bru settlement issue, heavy security deployed in north Tripura as protesters block national highway. तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा पूरा ब्रू कम्युनिटी के बारे में, कहां से ये स्टार्ट हुआ पूरा मामला और इस समय क्या सिचुएशन है, रीसेटलमेंट की क्या चर्चा हो रही है।
वही तो जानना है मुझे भी।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं instagram, फेसबुक और ट्विटर पर।
और इस वक्त मैं नॉर्थ ईस्ट के ऊपर बहुत डीप रिसर्च करने की कोशिश कर रहा हूँ।
मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल।
पूरा
और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है स्टडी आईक्यू आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले जानते हैं दोस्तों ये जो ट्राइब है Bru Tribe, ये है क्या बेसिकली? ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में ब्रू की जगह पूछा जा सकता है रियांग, तो दोनों सेम ही है, ब्रू या फिर रियांग कम्युनिटी। ये बेसिकली इंडिजीनियस कम्युनिटी है, ट्राइब है नॉर्थ ईस्ट रीजन में, और मेनली अगर आप देखोगे तो त्रिपुरा, मिजोरम और आसाम, इन तीन राज्यों में ये बसे हुए हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आप देख रहे हो आसाम है यहाँ पर, तो ये वाला जो आसाम का पार्ट है, यहाँ पर जो त्रिपुरा का ये वाला पार्ट है और जो मिजोरम का ये वाला पार्ट है, यहीं पर ये अभी बसे हुए हैं, ध्यान रखिएगा इसके बारे में। तो यहां पर क्या हुआ है कि त्रिपुरा के अंदर इनको रिकॉग्नाइज किया जाता है as a PVTG, that is particularly vulnerable tribal group. मेरा आपके लिए क्वेश्चन है, क्या आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि पूरे देश भर में कितने ट्राइब को PVTG का दर्जा मिला हुआ है और सबसे ज्यादा पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप आपको कौन से राज्य में मिलेगा? इसका फाइंड आउट करिए क्वेश्चन आंसर जो है, और इसका कमेंट करिए, आप बताइए कौन सा करेक्ट है। और इसके अलावा यहां पर मैं आपको बता दूं कि पिछले 2 दशक पहले मिजोरम के अंदर सबसे ज्यादा क्या था कि ये जो ब्रू कम्युनिटी है वो मिजोरम के अंदर काफी ज्यादा देखने को मिलती थी। तो यहां पर कई सारे वहां पर जो लोकल ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे कि आप नाम देख सकते हो यंग मिजो एसोसिएशन, इसके अलावा MZP, इसके अलावा और भी कई एथनिक सोशल ऑर्गेनाइजेशन है, उनकी अचानक से मांग बढ़ने लगी 2 दशक पहले कि जो Bru Tribe है उनको इलेक्टोरल रोल से हटा देना चाहिए, वो लोग डिमांड करने लग गए। तो फाइनली जाकर 1997 के अक्टूबर महीने में काफी ज्यादा एथनिक क्लैशेस देखने को मिला, मतलब कि जो ब्रू कम्युनिटी है उनके ऊपर एक तरह से काफी हमला हुआ। और इसको लेकर आप राइट साइड के डायग्राम में देखिए, ये राइट साइड में आप देख रहे हो ये मिजोरम का ग्राफ है। तो इनमें जो 3 रीजन आप देख रहे हो डिस्ट्रिक्ट, that is Kolasib, यहाँ पर ममित और ये लुंगलेई। तो यहाँ पर जो 3 डिस्ट्रिक्ट में ब्रू कम्युनिटी रहती थी, ट्राइब रहती थी, वो यहाँ से चलकर चले गए त्रिपुरा के अंदर। ये जो कंचनपुर एरिया है, आपको मैंने अभी जस्ट मैप में दिखाया था, तो जस्ट बॉर्डर के पास ही है, तो ये यहां पर आकर सेटल हो गए। तो ये बेसिकली करीब बताया जा रहा है नंबर 37,000 ब्रू जो ट्राइब है वो आपकी त्रिपुरा के अंदर कंचनपुर में चली गई। तो आगे चलते चलते क्या हुआ कि वापस से करीब 5,000 जो Bru Tribe है वो वापस तो आ गई, लेकिन अभी भी करीब 32,000 जो लोग हैं ब्रू कम्युनिटी के वो आपके यहाँ पर रिलीफ कैंप में रहते हैं। तो इतने साल हो गए इनको रिलीफ कैंप में रहते हुए।
अपने देश में रिलीफ कैंप में रहना पड़ रहा है।
यहाँ पर सरकार के द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा लगातार कोशिश की जा रही थी कि किसी प्रकार से उनको परमानेंट सेटलमेंट किया जाए। तो इसी को लेकर आप देखते हैं यहाँ पर क्या हुआ है। तो जो त्रिपुरा का कंचनपुर है वहां पर काफी ज्यादा टेंस माहौल हो गया, काफी प्रोटेस्ट देखने को मिला। क्यों? क्योंकि रीसेटलमेंट की चर्चा हो रही है कंचनपुर में, और इसको लेकर एक व्यक्ति की मृत्यु हुई है, करीब 23 से ज्यादा लोग इंजर्ड हुए हैं। इनफैक्ट ये भी न्यूज खबर आ रही थी कि एक जो फायर फाइटर हैं उनकी भी यहाँ पर मृत्यु हो गई है। तो ये प्रोटेस्ट क्यों हो रहा है नॉर्थ त्रिपुरा के अंदर? तो जैसा कि मैंने आपको बताया था 23 साल पहले ये जो एथनिक क्लैशेस देखे गए थे तो उन्हीं को लेकर यहाँ पर सेटलमेंट की चर्चा है। अब क्या हुआ था कि जनवरी, इसी साल जनवरी में एक एग्रीमेंट हुआ। एग्रीमेंट क्या हुआ कि 32,000 ब्रू कम्युनिटी के जो लोग हैं, ट्राइब हैं, उनको परमानेंटली सेटल कर दिया जाएगा। ये जो मैंने आपको एरिया बताया कंचनपुर के पूरे आसपास के एरिया में, तो यहाँ पर ये एग्रीमेंट हो गया जनवरी के महीने में इसी साल। आगे क्या होता है आप देख पा रहे हो कि जो लोग रह रहे हैं त्रिपुरा के अंदर, अब उनको दिक्कत होने लगी। जो त्रिपुरा के अंदर बंगाली पीपल हैं, मिजो पीपल हैं, वो एक तरह से क्लेम करने लग गए कि अगर उनको वहां पर सेटलमेंट कर दिया जाएगा तो एक तरह से जो पूरा डेमोग्राफिक इम्बैलेंस है उस पूरे रीजन में आ जाएगा, और वो इससे खुश नहीं थे। इसी को लेकर त्रिपुरा के अंदर जो मिजो कन्वेंशन है, एक प्लेटफॉर्म बनाया उन्होंने लोकल एथनिक ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर, जिसका नाम है जॉइंट मूवमेंट कमेटी। आपके एग्जाम में आ सकता है कि recently joint movement committee news में था, ये कौन से राज्य से बिलोंग करता है, तो ध्यान रखिएगा त्रिपुरा के अंदर ये आपका जॉइंट मूवमेंट कमेटी बनाया गया और उन्होंने ये चीज कहा है कि हम 1500 से ज्यादा जो ब्रू फैमिलीज हैं उनको हम कंचनपुर में अलाउ नहीं करेंगे। अभी के लिए यहां पर सरकार ये कह रही है कि हम सरकार क्या मतलब ऐसा माना जा रहा है कि 5000 फैमिलीज को सेटल करना है, लेकिन ये कह रहे हैं कि 1500 से ज्यादा अलाउड नहीं होना चाहिए। तो यहां पर ये प्रोटेस्ट किस बात के लिए कर रहे हैं? अब यहां पर अगर आप देखोगे ये जो ज्वाइंट मूवमेंट कमेटी है उनके कन्वीनर हैं सुशांत बरुआ, उनका ये कहना है कि हमें एंसेस्ट्रल लैंड बचाना है, लेकिन सरकार यहाँ पर जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है वो कह रही है, उन्होंने पहले 1500 फैमिलीज की इजाजत दिया था और प्रॉमिस किया था कि 1500 फैमिली से ज्यादा अलाउ नहीं करेंगे, लेकिन अब वो 5000 माइग्रेंट फैमिलीज को सेटल करने की बात कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ सरकार क्या क्या कहना है, सरकार का अगर हम देखें तो जो एसडीएम है कंचनपुर के अंदर चांदनी चंद्रन जी, उनका यह कहना है कि अभी 5000 माइग्रेंट फैमिलीज को लेकर कोई भी चर्चा नहीं है, ये जो नंबर है ये अभी ऐसे ही चल रहा है, अभी भी बात चर्चा प्रोग्रेस में है, अभी हम कोई भी नंबर पर फाइनल नहीं हुआ है, तो ये गलत है, ऐसा एसडीएम का कहना है वहां पर कंचनपुर में। लेकिन ये पूरा प्रोटेस्ट देखिए दोस्तों क्यों होता है, क्योंकि एक लेटर सामने आया 28 अक्टूबर का एक लेटर है जो कि नॉर्थ त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के द्वारा यहां पर लिखा गया था और उसमें यह बताया गया कि Bru Resettlement जो होना है उसके लिए पूरा खर्चा करीब 137 करोड़ के आसपास आएगा और इसका जो नंबर ब्रेकअप किया गया तब पता चला कि 5000 ब्रू फैमिलीज को सेटल किया जाएगा। इसी को लेकर यहां पर अचानक से हिंसा देखने को मिल रही है, क्योंकि इनका कहना है कि 1500 फैमिलीज ही हम अलाउ करेंगे कंचनपुर में, लेकिन यहां पर 5000 फैमिलीज की लगातार चर्चा आ रही है, इसीलिए यहां पर लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब यहां पर एक सवाल आ सकता है कि यहां पर जो एग्रीमेंट बनाया गया एक तरह से उसका क्या नाम है, तो देखिए सबसे पहले क्या हुआ, 2018 में एक एग्रीमेंट हुआ था जिसका नाम है फोर कॉर्नर एग्रीमेंट। आपको इसका नाम पता होना चाहिए, एग्जाम में आ सकता है ये एग्रीमेंट किस चीज से रिलेटेड है, तो जो ब्रू कम्युनिटी को सेटलमेंट करना है, रीसेटलमेंट, उनसे रिलेटेड ये एग्रीमेंट है। अब इस एग्रीमेंट के अंदर ये हुआ कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक स्पेशल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट अनाउंस किया जिसका फंड था करीब 600 करोड़ का। इसके थ्रू यहाँ पर क्या किया जाएगा कि जो भी ब्रू कम्युनिटी की फैमिली सेटल की जाएगी उनको यहाँ पर 0.03 एकड़ का लैंड दिया जाएगा घर बनाने के लिए। घर बनाने का जो खर्चा आएगा उसके लिए करीब 1.5 लाख रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर दिया जाएगा। इसके अलावा वन टाइम कैश बेनिफिट भी दिया जाएगा हर एक फैमिली को करीब 4 लाख का। जी हाँ, और इसके अलावा जब से वो सेटल हो जाएंगे अगले 2 साल तक उनको हर महीना 5,000 रुपए और फ्री राशन दिया जाएगा हर अगले 2 साल के लिए।
क्या बात है।
तो ये आपका पूरा प्लान बनाया गया है Bru Resettlement के लिए, ताकि त्रिपुरा के अंदर वो परमानेंटली सेटल हो सकें, क्योंकि अभी वो रिलीफ कैंप में रह रहे हैं। तो I hope दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था, यहाँ पर जो प्रोटेस्ट हो रहा है किस लिए हो रहा है, ब्रू कम्युनिटी के लोग कौन है, ट्राइब्स कौन है, इन सब के बारे में मैंने आपको बता दिया है। जाने से पहले मैं आपके लिए 2 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन है, आपको बताना है कि नॉर्थ ईस्ट में आपने देखा कई सारे राज्य हैं, उनमें से कौन से स्टेट में आपको शेड्यूल्ड कास्ट पॉपुलेशन नहीं मिलेगा, कौन से राज्य में। और यहां पर सेकंड क्वेश्चन आपको बताना है कि जो ट्राइब्स हैं क्या वो सही से मैच हुए हैं कि नहीं हर एक राज्य का। तो बताइए।
तो फ्रेंड्स ये था वीडियो। मैं बहुत ज़्यादा हैरान हूँ पहले तो, पर पहले बात करेंगे सेटलमेंट की। जिस तरीके से यहाँ पे वायलेंस हुआ और उसमें कुछ लोग मरे भी, और जिस तरीके से गवर्नमेंट का प्लान है वो बहुत अच्छा है। यहाँ पे आप जिस बात का डर दिखा रहे हैं कि त्रिपुरा में डेमोग्राफी चेंज हो जाएगी, तो वो तो पहले हो चुकी है। अब यहाँ पे जो रियांग कम्युनिटी है या ब्रू कम्युनिटी है वो त्रिपुरा में बाकी की तुलना में बहुत ज़्यादा रहती है, जितना मेरा नॉलेज है। अगर मैं गलत हो सकता हूँ तो आप मुझे कमेंट में करेक्ट कर सकते हैं। तो अगर mizoram में उनके ऊपर अटैक हो रहा है तो वो कहाँ जाएंगे? समझ लो मैं महाराष्ट्रियन हूँ, मराठी लोगों की ज़्यादा पॉपुलेशन महाराष्ट्र में है और मैं एमपी में रहता हूँ, तो वहाँ पे अगर मेरे ऊपर अटैक होता है तो मैं कहाँ जाऊँगा? मैं वहाँ जाऊँगा जहाँ पे मेरे जो लोग हैं वो ज़्यादा है, उधर ही जाऊँगा। तो जो ब्रू कम्युनिटी के लोग हैं उन्होंने वही किया। अगर mizoram में उनके ऊपर अटैक हुए तो त्रिपुरा में आए, क्योंकि त्रिपुरा में उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा है। यहाँ पे उनको रिलीफ कैंप में रहना पड़ा, वो बात मुझे बहुत ज़्यादा खटकती है। जैसे कश्मीर से कश्मीरी पंडितों को निकाला गया, वो भी रिलीफ कैंप में अभी तक कम से कम 30 साल हो गए, वो भी रिलीफ कैंप में है। वो मतलब अपने देश में रिफ्यूजी बनना, वो उससे ज़्यादा दर्दनाक कोई चीज़ नहीं हो सकती है। मैं तो ऐसा मानता हूँ, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। दूसरी बात करूँगा यहाँ पे बंगाली या फिर मिज़ो लोगों का कंसर्न है। पहले बात करूँगा बंगाली लोगों की। यहाँ पे मोस्टली जो त्रिपुरा में बंगाली लोग हैं वो इंडियन बंगाली या फिर जो हमारा वेस्ट बंगाल है वहाँ से नहीं है, वो बांग्लादेश से आए हुए हैं। उसमें से ज़्यादातर लोग से मतलब 71 की वॉर में शरणार्थी बन के आए थे। यहाँ पे कुछ लोगों को मेरी बातों का बुरा लगता है, पर जो रियलिटी है वो रियलिटी है। अभी उनको ये बात का डर लग रहा है कि वहाँ त्रिपुरा में डेमोग्राफी चेंज हो जाएगी, तो ये सही नहीं है। अगर आप वहाँ पे शरणार्थी बन के आए थे और आपको वहाँ के लोगों ने इतना बड़ा दिल करके वहाँ पे जगह दी रहने के लिए, तो फिर आपने भी वही करना चाहिए। अगर मिज़ोरम में कुछ लोगों के साथ ऐसा होता है, वो तो इंडियन है, वो तो किसी अलग कंट्री से नहीं आ रहे। मिज़ोरम भी इंडिया में ही है और त्रिपुरा भी इंडिया में ही है, तो वो अपने ही देश में आ रहे हैं ना। कहाँ कौन सा बर्मा से आ रहे हैं या म्यांमार से आ रहे हैं या फिर बांग्लादेश से आ रहे हैं, वो तो मिज़ोरम से आ रहे हैं। दूसरी बात बोलूँगा, यहाँ पे जो हमेशा त्रिपुरा की डेमोग्राफी की बात की जाती है या फिर कुछ ऐसे लोग हैं, अभी उनके नाम भी याद हो गए मुझे, पर नाम नहीं लूँगा मैं, वो मुझे बोलते कि तुम्हें त्रिपुरा के बारे में कुछ नॉलेज नहीं है, तुम वीडियो मत बनाओ। I think आप सही हो सकते हैं, आपके जितना नॉलेज नहीं है मुझे, पर जितना होना चाहिए उतना है, इसलिए वीडियो बनाता हूँ। और दूसरी जो बात है, यहाँ पे मैं हमेशा डेमोग्राफी इसकी बात चल रही है तो बोल दूँ, मैं ना तो बंगाली लोगों के ख़िलाफ़ हूँ, ना तो बांग्लादेशी शरणार्थी आए थे उनके ख़िलाफ़ हूँ। अगर उन पे वहाँ पे अत्याचार हुआ है तो उन्होंने शरण ली, इंडिया ने उनको शरण दी। पर जो त्रिपुरा के लोग हैं वो ये चाहते हैं कि मतलब हमारे देश में, जैसे मैंने पिछले वीडियो में भी कहा कि बहुत ऐसे इतना देश बड़ा है, बहुत जगहों पे उनको वेस्ट बंगाल में किया जा सकता है और भी बहुत सारे जगह पे उनको सेटल किया जा सकता है, या फिर सिर्फ त्रिपुरा के ऊपर ही पूरा बोझ डाला जाए। मैं इसके बाद हमेशा बात करता हूँ कि पूरा बोझ त्रिपुरा के ऊपर ना डाला जाए, और भी स्टेट में उनको हम सेटल कर सकते हैं जो लोग हैं। वैसे ब्रू कम्युनिटी के लोग हैं, उनकी तादाद त्रिपुरा में ज़्यादा है तो वो त्रिपुरा में सेटल हो, अच्छी बात है। वहाँ पे यहाँ गवर्नमेंट का रोल बहुत अच्छा लगा मुझे। यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करो तो वो 2 साल तक 5,000 रुपये और घर बनाने के लिए 1.5 लाख और 4 लाख ऊपर से, और घर बनाने के लिए जगह भी दे रहे। तो मतलब जो लोग वहाँ पे पूरी तरह से सेटल हो सकता है उस पर राशन भी फ्री दे रहे, तो इससे बढ़िया हो नहीं सकता। मेरे नज़र में तो मतलब जो लोग सच में जिनको सेटल करना है उनको पैसा भी मिल रहा है, घर बनाने के लिए जगह भी और घर बनाने के लिए पैसे भी मिल रहे हैं, ऊपर से 2 साल तक राशन और 5,000 रुपये भी मिल रहे हैं, तो अपने लाइफ वो आराम से सेटल कर सकते हैं वहाँ पे। रही बात वायलेंस की, तो मैं हमेशा कहता हूँ कि वायलेंस से किसी भी चीज़ का कभी भी हल नहीं निकलता, कभी भी सॉल्यूशन नहीं निकलता। अगर वहाँ पे ब्रू कम्युनिटी को सेटल करने की बात है कि जितने भी जो प्रॉपर लोकल के लोग हैं उनका कंसर्न मायने रखता है। मैं यहाँ पे दूसरी एक बात छेड़ना चाहूँगा। जब मैंने ये इस टॉपिक पे पूछा था कि क्या मैं इस टॉपिक पे रिएक्शन दूँ, वीडियो बनाऊँ, तो बहुत सारे लोग थे त्रिपुरा के, उन्होंने मुझे कहा था कि आप वीडियो बनाइए। यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत पॉजिटिव है इस चीज़ के लिए। जो लोकल प्रॉपर लोग हैं मुझे लगता है वो भी बहुत उनके साइड है, जिस तरीके से वो लोग वहाँ पे आए और अब उनके सेटलमेंट की बात हो रही है, तो अगर उनको कुछ लोग वापस भी mizoram में चले गए हैं और जितने बचे उनको वहाँ पे सेटलमेंट होना चाहिए उनका, ये उनके लिए भी अच्छा है और उनके फैमिलीज़ के लिए भी बहुत अच्छा है, वो वहाँ पे सेटल होते हैं। रही बात डेमोग्राफी चेंज होने की, तो उसका आंसर मैं पहले दे चुका हूँ। यहाँ पे कई लोगों को बुरा लग सकता है मैं जो बोल रहा हूँ, पर रियलिटी रियलिटी है। आप उस पर मैं जो बात कर रहा हूँ वो रियलिटी बेस है। जिस तरीके से मैं न्यूज़ में देखता हूँ, कई वीडियोज़ में देखता हूँ, या फिर जितने लीडर्स हैं उनके बातें सुनता हूँ, उसी वजह से बोलता हूँ, मैं अपने मन से कुछ नहीं बोलता। तो फ्रेंड्स ये था वीडियो, आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। जय हिंद।